मुख्यमंत्री भूपेश बघेल अपने भेंट मुलाकात कार्यक्रम के तहत बिलासपुर जिले के तखतपुर विधानसभा के खैरी गांव में पहुंचे। मुख्यमंत्री ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि छत्तीसगढ़ में हर साल धान खरीदी का नया कीर्तिमान बन रहा है। इस वर्ष अब तक 100 लाख मीट्रिक टन से ज्यादा धान की खरीदी की जा चुकी है। नई सरकार के गठन के बाद पहले साल चौरासी लाख मीट्रिक टन, दूसरे साल तिरानवे लाख मीट्रिक टन, तीसरे साल संतानवे लाख मीट्रिक टन धान खरीदी की गई है। किसानों को तीन दिन में ही धान का पैसा मिल जाता है। मुख्यमंत्री ने ग्रामीणों से राजीव गांधी किसान न्याय योजना के बारे में पूछा और कहा कि अभी तीन किस्त दे चुके हैं, तीसरी किस्त दीपावली के समय दिए, चौथी किस्त 31 मार्च को दी जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में गौठानों को रूरल इंडस्ट्रियल पार्क के रूप में विकसित कर युवाओं को रोजगार के अवसर उपलब्ध करवा रहे हैं। रीपा में परंपरागत कार्य करने वाले हमारे मेहर समाज, सेन समाज, धोबी समाज, देवांगन समाज के लोगों को स्थान, शेड एवं प्रशिक्षण देकर उनके व्यवसाय को पुनर्जीवित करने का प्रयास हमारी सरकार कर रही है। मुख्यमंत्री ने बताया कि एथेनॉल प्लांट जून में शुरू हो जाएगा। मक्के से एथेनॉल बनाने का प्लांट भी जल्द ही शुरू होगा। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने खैरी में आम जनता और जनप्रतिनिधियों की मांग पर अनेक घोषणाएं की। उन्होंने जूनापारा में सहकारी बैंक की शाखा खोलने, क्षेत्र में लो वोल्टेज की समस्या से निजात दिलाने, ट्रांसफार्मर लगवाने, खैरी गांव में गलियों के कंक्रीटीकरण, ग्राम पंचायत खैरी में मिनी स्टेडियम के निर्माण, शासकीय प्राथमिक शाला खैरी में अतिरिक्त कक्ष का निर्माण तथा शासकीय उच्चतर माध्यमिक शाला सकरी के स्वामी आत्मानंद स्कूल में उन्नयन की घोषणा की।